देखने के लिए चैनल को करें like, subscribe and don't forget to hit the bell icon.
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Navbharat Today के इस खास कार्यक्रम में। मेरा नाम है सत्यम सिंह और आज हम आए हैं एक ऐसी शख्सियत से मिलने जिनके बारे में जितना भी कहा जाए वो कम होगा। छात्र राजनीति से इनके राजनीतिक जीवन की शुरुआत होती है और इस समय ये चांदनी चौक के, दिल्ली के चांदनी चौक क्षेत्र की विधायक हैं। मैडम, आपका बहुत बहुत स्वागत है Navbharat Today में। आ, मेरा पहला प्रश्न आम आदमी पार्टी को लेके है कि जिस जिस राजनीति के लिए आम आदमी पार्टी जानी जाती थी, होता है कि आम आदमी पार्टी के जो चुनावी उम्मीदवार हैं वो दोषी हैं तो आम आदमी पार्टी उनका टिकट वापस ले लेती है और उनको चुनाव लड़ने की इजाज़त ही नहीं दे, नहीं देती है। ये बात मैं पहले विधानसभा चुनाव की कर रहा हूँ। जब वो सीट ही खाली चली जाती है उस पर आप एक भी कैंडिडेट नहीं उतारते हैं। इतनी ईमानदारी आम आदमी पार्टी की सरकार में थी। उसके बाद बहुत सारे आरोप लगने शुरू होते हैं और अब जिस तरीके से नए आरोप लग रहे हैं अभी, इन सारी चीज़ों को देखा जाए तो आम आदमी की पार्टी जो राजनीति करने आई थी, क्या उस रास्ते से भटक गई है? क्या वो भी, उसको भी भारतीय राजनीति की वही बीमारी लग गई है जो बाकी देश की जो बड़ी पार्टियां हैं, चाहे वो भाजपा हो चाहे वो कांग्रेस हो, उनको लगी है? इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, आपसे मैं कहना चाहूँगी, एक ऐसा उदाहरण मुझे दें जिसमें आपको ये लगा कि आम आदमी पार्टी अपने रास्ते से भटक गई है, समझौते करने लग गई है, जिस मकसद से आई थी भ्रष्टाचार मुक्त व्यवस्था देने, उससे भटक। एक आधा उदाहरण आप मुझे दीजिए। मैं आपको बहुत से उदाहरण दे सकती हूँ कि मात्र पिछले साढ़े तीन साल से कुछ महीने ज़्यादा हुए हमारी दिल्ली के अंदर सरकार है, हमने कौन सा वायदा पूरा नहीं किया। सबसे पहले आते ही हम लोगों ने कहा था कि हम लोग जो है दिल्ली वालों को आ, कहते हैं बिजली हाफ पानी माफ, हमने किया। शिक्षा और स्वास्थ्य, मोहल्ला क्लिनिक और शिक्षा के क्षेत्र में जो क्रांति हुई है उसकी कहीं पे भी आप किसी भी दूसरे राज्य से तुलना नहीं कर सकते हैं। आज साढ़े तीन साल में हम लोग अभी छत्तीसगढ़ में चुनाव हो रहा है, डॉक्टर रमन सिंह की पंद्रह साल से भाजपा की सरकार है, हमने वहाँ के स्कूलों को दिल्ली के सरकारी स्कूलों से तुलना की कि साढ़े तीन साल में जि-, जितना हुआ है पंद्रह साल में भी भाजपा की इधर दूसरी सरकारें नहीं कर पाई हैं। आपने हमारी डोर स्टेप डिलीवरी, स्वराज का नारा था हमारा डोर स्टेप डिलीवरी राशन की, और कितनी अड़चनों के बाद, ये दिल्ली से देश से छुपा नहीं है कि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा नहीं होने के बावजूद केंद्र की सरकार एलजी के माध्यम से अपने दिल्ली के सातों सांसदों के माध्यम से कितने रोड़े अटकाती रही, कितने झूठे मुकदमे, कितने झूठे केस हम पे डालती रही, कितना हमारे विधायकों पर, कितने मंत्रियों पर दबाव रहा, सीबीआई की रेड छापे किसके यहाँ नहीं हुए। उदाहरण बता दीजिए, पूरे देश में इतने राज्य, इतनी सरकारें हैं, किसी मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, उनके मंत्रियों के घर सीबीआई की छापे पड़े हों, सिर्फ ये दिल्ली की आम आदमी पार्टी सरकार में दबाव आएगा, पर मिला क्या? कुछ भी नहीं। किसी को भी जेल भेज पाए, किसी के खिलाफ कोई सबूत कोर्ट में पेश का, चार्जशीट पेश हुई आप अभी तक नहीं हुई है। दूसरी तरफ आप देखिए जहाँ कांग्रेस की सरकारें हैं, कांग्रेस के मंत्री हैं, विधायक हैं, सीबीआई का डर, रेड और उन सबको डरा डरा के भाजपा में शामिल कर लिया जाता है। कांग्रेस मुक्त भारत करने आए थे, भाजपा युक्त कांग्रेस युक्त भाजपा कर बैठे हैं। सो, हमें ये कहना कि हम भटके हैं, हम कतई भी नहीं भटके। हम राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ लड़ रहे हैं, हम हरियाणा भी लड़ेंगे। और आपको मैं ये बात साफ कर दूं, हम सारी सीटों पर लड़ सकते थे, लेकिन हम राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ इन सारी सीटों पर इसलिए भी नहीं लड़ रहे क्योंकि कुछ सीटों पर हमें बहुत उम्मीदवार उम्मीदवार आगे आकर चुनाव लड़ने के इच्छुक नहीं मिले। हमने वहां समझौते नहीं किए, हमने उन सीटों को खाली रखा। आप समझ रहे हैं, लोग आते हैं कि उन्हें लगता है कि हमें अपनी टिकट दे दीजिए, दूसरी पार्टियों में जैसे पैसे पर नोट पर दम ताकत और बल पर वोट और टिकटें ली जाती हैं, तो हमने समझौते नहीं किए। हमें हमें लगा हमें खाली रखना मंजूर है, हमें हारना मंजूर है, लेकिन हम वो वो जीत हमें नहीं मंजूर जहां पर हमें दूसरों की तरह समझौते करके दारू और नोट पर, ताकत पर वोट मार, हमें नहीं चाहिए। हम संघर्ष लंबा होगा, करेंगे।
एक उदाहरण मैं देता हूँ मैम, जिस तरीके से आपने बोला कि सिग्नेचर ब्रिज की मैं बात करूंगा, जहां पहले जब कोई सड़क का इनाग्रेशन होता था तो मनीष सिसोदिया जी जाते थे और उस सड़क पे मैंने ये अपनी आंखों से देखा, मैं उसका सबूत भी हूँ, मैं आपको बताऊं कि उस सड़क पे वहाँ के जो मजदूर जिन्होंने सड़क बनाया उनका नाम हमारे उप मुख्यमंत्री के पहले लिखा जाता था। ये सबूत साक्ष्य हैं। लेकिन सिग्नेचर ब्रिज जिसको कांग्रेस गवर्नमेंट ने पास किया, उसका उद्घाटन करने के लिए इतना भव्य समारोह करने की क्या आवश्यकता थी? और उसके बाद भी उस समारोह में कितनी सारी दिक्कतें आई, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के सांसद मनोज तिवारी जी, अध्यक्ष दिल्ली भाजपा के, उनको आपके आम आदमी पार्टी के ही विधायक अमानतुल्लाह खान जी ने धक्का दे दिया। उस उस घटना का भी आप क्या, सबसे पहले तो ये बताइए कि इतना भव्य आयोजन, क्योंकि आम आदमी पार्टी की जो राजनीति थी वो नैतिकता की जो राजनीति थी, उसमें ये चीज़ नहीं शामिल थी कि आप इतना भव्य उद्घाटन करेंगे किसी समारोह का।
देखिए, मैं आपको फिर कहूँ, मैं मैंने आपको समय दिया और आपने दो ढाई घंटे वेट किया और आप जानते होंगे मैं कहाँ थी। मैं अपने इलाके के दौरे पर थी, लोगों से मिल रही थी। आपने बहुत ऐसी बात है कि जो बहुत राजनीति में बहुत, मैं कहती हूँ एक निचले स्तर की राजनीति है कि एक भाजपा का सांसद वहाँ पर जो भाजपा का प्रदेश का अध्यक्ष भी है, किस तरीके से गुंडागर्दी करते हैं, किस तरह से काले झंडे लेकर वहाँ नारेबाजी करके पूरी व्यवस्था को जो है वो एक चुनौती देते हैं, पुलिस वाले का गिरेबान पकड़ते हैं, उन्हें देख लेने की धमकी देते हैं कि मैंने आपकी कुंडली, बहुत बहुत निचले स्तर की राजनीति है। आपने कहा हमने सिग्नेचर ब्रिज बनाया, हमने बनाया, ये तो बात मानते हैं कि पंद्रह साल में कांग्रेस ने पत्थर रखे, नींव बहुत लोग रख देते हैं, इमारत रखकर लोगों को समर्पित करना और लोग उसका लाभ ले रहे हो, ये किसके दौरान हुआ? मात्र पिछले साढ़े तीन साल में। हम भी चाहते तो अगले तेरह साल तक ये नहीं बनता। सब रुकावटें आई इसमें, उन रुकावटों को पार करते हुए हमने मात्र साढ़े तीन साल अपनी सरकार आने के बाद इसको तेरह साल और नहीं रोका, साढ़े तीन साल में पूरी तरह से इसको तैयार करके लोगों को समर्पित किया। आपने कहा भव्य उद्घाटन किया, भव्य उद्घाटन तो सरदार पटेल जी की मूर्ति पर भी हुआ। खर्च कितने हुए? तीन हजार करोड़ एक मूर्ति पर खर्च होता है। यहाँ कितना खर्च होता है? पंद्रह हजार करोड़। क्या बनता है? पुल बनता है। लोगों को सीधा उसका लाभ मिल रहा है। जो एम्बुलेंस, जो लोग फंसे रहते थे, जो इमरजेंसी सेवाएं नहीं कर ले पा रहे थे, पहुंच पाती थी, आज लोग बहुत खुश हैं।
आज उस पुल का नाम सरदार पटेल रख दीजिए, उनको भी महान हस्तियों को भी खुशी होगी और लोगों को भी लाभ पहुंचेगा। लेकिन करोड़ों रुपया मूर्तियों पे खर्च करने की बजाय इस तरीके के अगर आप एयरपोर्ट बनाए, आप सड़कें बनाए, आप फ्लाईओवर बनाए और उस पर आप महान महा अनुभूतियों का उनका नाम रख कर उसको समर्पित करें, मुझे लगता है ये बेहतर है। तो आप जो नज़रिए से देख रहे हैं, वहां पर भाजपा का सांसद पूछा, वहां नारेबाजी हुई, वहां ये हुआ, वहां वो हुआ। मैं कहती हूँ बड़ी तस्वीर देखिए, पैसा खर्च कहाँ हुआ जनता का, जनता को उसका लाभ मिल रहा है, मकसद ये होना चाहिए था जिसमें हम कामयाब हुए हैं। दूसरी तरफ क्या है, महाराष्ट्र में मूर्ति लग रही है छत्रपति शिवाजी की, हाँ, उस मूर्ति की कीमत कितनी है? पांच हजार करोड़। सरदार पटेल की तीन हजार करोड़। अयोध्या में राम जी की मूर्ति लग रही है पांच सौ करोड़ रुपया। लोगों को क्या लाभ पूछ रहा है? खत्म। तो मैं ये कहती हूँ, आप बड़े बड़े अस्पताल बनाइए, बड़े बड़े स्कूल बनाइए, करोड़ों हजारों रुपया खर्च करिए उन स्कूल अस्पतालों में, उन शिक्षण संस्थानों के ऊपर, गरीबों के लिए मकान बनाइए, उन कॉलोनियों का नाम इन महान महान हस्तियों के नाम से रखिए, लोगों को फायदा भी मिले और इन्हें हम हमेशा के लिए याद भी रखें। सो मुझे लगता है हमने एक बहुत अच्छी राजनीति की शुरुआत की। और आप जानते हैं दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा ना होने की वजह से कितनी बार हमारे रास्ते में एलजी साहब, इनके साथों सांसदों ने, केंद्र की सरकार ने रोड़े अटकाए, उसके बावजूद भी पूरे विश्व से लोग दिल्ली का मोहल्ला क्लिनिक देखने आते हैं, दिल्ली के स्कूलों को देखने आ रहे हैं, सब जगह तारीफ हो रही है। वो भी तब जब हमें अड़ंगा डला गया और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने हमें जीता। उसने कहा कि आपको एलजी के पास फाइल भेजने की कोई ज़रूरत नहीं है, अगर आप भेजते भी हैं तो आपको उनकी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है, जानकारी दीजिए। और जब से ये सुप्रीम कोर्ट ने आम आदमी पार्टी को लोकतांत्रिक चुनी हुई सरकार को ताकत दी है, तब से हमारा काम आसान हुए हैं। अब हम एलजी साहब से पूछते नहीं, अब एलजी साहब को सिर्फ जानकारी देते हैं और लोगों के काम, चाहे वो राशन का वितरण है, डोर स्टेप डिलीवरी है आपकी, हमारी 500 पेंशनें और हमें मिली हैं जो हम लगातार लोगों को जो है पहुंचा रहे हैं। हमारी राशन की डोर स्टेप डिलीवरी का काम भी तुरंत शुरू होने वाला है। तो हम लोग अब आगे बढ़कर काम कर रहे हैं। लेकिन लोगों ने देखा है कि केंद्र की भाजपा की सरकार का चुनाव है 2019, सांसदों ने क्या किया है, केजरीवाल ने जो किया है वो लोगों को पता है, लेकिन जो दिल्ली, दिल्ली के सात भाजपा के जीते और सांसदों ने, जिनकी केंद्र में सरकार है, नगर निगम में सरकार है, वहां क्या किया, ये चुनाव उनका है, पूछा उनसे जाएगा, हमसे 2020 में पूछा जाएगा और जो पूछेंगे वो खुद जवाब देंगे कि हमने क्या किया है।
जी मैम, लेकिन जो नैतिकतावादी राजनीति की शुरुआत आम आदमी पार्टी करके आई थी कि और वो बहुत ही अच्छी शुरुआत थी भारतीय राजनीति की तरफ से, मैं इसको हरगिज़ ही डिनाई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं सिग्नेचर ब्रिज का इतना भव्य उद्घाटन, मैं मान रहा हूँ आपकी बात, वो उससे जनता को बहुत फ़ायदा हुआ और वो बहुत ही पुराना प्रोजेक्ट था, पंद्रह साल से लटका हुआ, 2004 या तीन में वो पास हुआ था। लेकिन जब आप अमानतुल्लाह खान के के द्वारा किए गए मनोज तिवारी जी ने जो किया वो गलत है, लेकिन आप पूरी आम आदमी पार्टी क्यों डिफेंड कर रही है? अमानतुल्लाह खान ने जो किया वो भी सही नहीं है।
आप मुझे बताइए, आप बारी बारी उसी मुद्दे पर आ रहे हैं, बहुत छोटा मुद्दा है और नीची राजनीति को दिखाता है। और मुझे लगता है इस दिल्ली के बाद प्रदूषण, दिल्ली जहर ले रही है। केंद्र में एक जहाँ मैं बैठी हूँ, ये मैं यहाँ से चांदनी चौक लोकसभा के जो विधायक, जो सांसद है डॉक्टर हर्षवर्धन, केंद्र में पर्यावरण मंत्री भी हैं। आज दिल्ली प्रदूषण की जहरीली सांस ले रही है। मुद्दा अमानतुल्लाह, मुद्दा मनोज तिवारी, दोनों की लड़ाई। मुद्दों से भटकाना भाजपा को बहुत अच्छा आता है। कार्यक्रम किसका था? दिल्ली सरकार का था, दिल्ली सरकार का था। मनोज तिवारी वहां काले झंडे लेकर आते हैं, पुलिस को डराते हैं, धमकाते हैं, लोगों को उकसाते हैं। चार से छह बजे तक लोगों को लगातार उकसाते रहे, हमारे वर्कर को उकसाते रहे, फिर भी कोई हिंसा पर नहीं उतरा। पुलिस के सामने दोनों के हैं कि मनोज तिवारी ने गिरेबान पकड़ा, धमकी दी, वहां पर अराजकता फैलाई, काले झंडे लेकर मंच पर आने का प्रयास किया, वो भी कब? जब मुख्यमंत्री का भाषण चल रहा था। वहां से अमान और हमारे कुछ विधायक और भी थे, उन सब ने उनको कहा कि वहां शांति बनी रहे और आप इस तरह का कोई प्रयास मत करिए, आप अगर उधर से धकेंगे तो इधर से भी धकेला जाएगा, क्योंकि पुलिस का जो काम था वो पुलिस नहीं कर रही थी। और आज बहुत दुख की बात है, दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि दिल्ली पुलिस मनोज तिवारी जो अराजकता फैला रहे थे, जो पुलिस का गिरेबान पकड़ रहे थे, धमकी दे रहे थे, उनके खिलाफ एफआईआर अभी तक नहीं होती है। और वहीं पर एक एफआईआर होती है जिसमें अमान का तो नाम आता ही आता है, दिल्ली के मुख्यमंत्री को भी जो है आरोपी बना दिया गया है और पुलिस चार्जशीट करके एफआईआर करके नाम भी लिख लेती है। शर्म आती है ऐसी पुलिस के ऊपर कि आप जो है भाजपा की केंद्र सरकार के हाथों में किसी छोटे मोटे लालच की आपकी प्रमोशन, आपकी पोस्टिंग, आपको अच्छे थाने मिलेंगे, कमाई मोटी होती है, या आप जिस तरीके का काम कर रहे हैं आपको बैलेंस दिखना चाहिए था। करते आप, आप आपने अमान के खिलाफ मुख्यमंत्री के भी जो भाषण दे रहे हैं, जिनका कोई लेन देन नहीं, उनका भी एफआईआर में नाम है, आप करते, लेकिन आप मनोज तिवारी के खिलाफ भी करते क्योंकि आपका गिरेबान पड़ा था। दिल्ली पुलिस को अपने काम को करने से लगातार मनोज तिवारी एक सांसद रोक रहे थे, कानून की धज्जियां वहां एक बार नहीं बहुत बार इनके विधायक सांसद उड़ा चुके हैं। तो मुझे लगता है बहुत बड़ी बात है और इनकी पहली बार बात नहीं है कि भाजपा कानून को, संविधान को, हमारी जो व्यवस्था उसको चुनौती दे रही हो। हजारों उदाहरण मैं गिना सकती हूँ। जो भी है पुलिस ने एफआईआर कर दिया, कानून कार्रवाई कर रहा है।
जिस तरीके से अभी पूरे देश की राजनीति चल रही है, जिसमें अब आप देख रहे हैं कि जो फारसी, मुस्लिम या ईसाई धर्म से जुड़े हुए, इस्लाम से जुड़े हुए नाम है, उनको बदल दिया जा रहा है। ऐसे में अभी फैजाबाद का जैसे नाम बदला गया, उस पूरे पर आम आदमी पार्टी का क्या स्टैंड है मैम? क्योंकि इस चीज़ का तो कोई समर्थन।
देखिए, 2019 आ रहा है, बेरोजगारी इस देश में किस स्तर पर बढ़ गई है, पेट्रोल डीजल गैस के सिलेंडर के दाम किस हद तक बढ़ चुके हैं, आर्थिक रूप से देश कहाँ है, नौकरियां खत्म हो रही हैं पूरी तरह से, सिर्फ मुद्दों से भटकाने के लिए, क्योंकि भाजपा की सरकार के पास कोई जवाब नहीं बचा, इसलिए इस तरह के हथकंडे, कभी सबरीमला होगा, कभी टीपू सुल्तान होगा, कभी पद्मावती होगी, कभी राम मंदिर होगा, कभी नाम बदले जाएंगे, आप इलाहाबाद को इस तरह से कर देंगे। तो जनता बहुत समझदार है, जनता आपको इन नाम बदलों बदलने से अगर व्यवस्था बदलती होती तो योगी आदित्यनाथ को मैं कहूंगी बीआरडी गोरखपुर के अस्पताल का नाम बदल कर कुछ ऐसा रख देते कि वहां पर अपने आप बच्चों को ऑक्सीजन मिल जाए आने वाले समय में भी, कि ऑक्सीजन की कमी से दम नहीं तोड़ना पड़े। तो मुझे लगता है कि आज बहुत दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि इस देश की आबादी पचहत्तर प्रतिशत युवाओं की है, पढ़े लिखे लोगों की है, और वो उन्हें अब आगे आने की सख्त ज़रूरत है, वरना इसी तरह फर्जी भगवाधारी जो सत्ता सुख पाने के लिए आप अपना सब कुछ त्यागते हैं। गौतम बुद्ध ने सब कुछ त्यागा था, स्वामी विवेकानंद ने सब कुछ त्यागा था, उन्होंने भी वो चोले धारण किए थे, लेकिन आपने सिर्फ सत्ता सुख पाने के लिए लोगों को जो है, माफ़ी चाहूँगी, धोखा देने के लिए इस तरह के जो आप काम कर रहे हैं, कभी राम की मूर्ति, कभी राम का मंदिर। और मात्र छः महीने पहले आपकी सरकार केंद्र में थी, आपकी सरकार उत्तर प्रदेश में राम मंदिर अगर बनना था तो जैसे ही केंद्र के बाद उत्तर प्रदेश में सरकार आई थी राम मंदिर बन जाना चाहिए था, लेकिन सारे ढोंग और तमाशे मात्र छः महीने पहले जब चुनाव 2019 का रह गया है, मुद्दों से भटकाने के लिए कि युवा बेरोजगार पढ़ा लिखा आपसे रोज नौकरियों के बारे में ना पूछ सके, आप नोटबंदी की उसका लाभ कितना पहुंचा, कितना काला धन, कितने आपने लोगों को जो है जेल डाला और कितनों को आपने विदेश भागने में मदद की, ये ना पूछ पाए। राफेल डील में आपका नाम आ रहा है, कोर्ट ने आपसे सारे दस्तावेज मंगा लिए, खुलकर आ गया कि अदानी अंबानी को किस तरीके से आप किसानों के ऊपर समझौता करके और देश के बैंकों में डकैती डालकर अपने पूंजीपति दोस्तों को, मित्रों को मदद कर रहे हैं। देश जानकार है, देश जागरूक है, हम लोगों में जा रहे हैं, बिल्कुल 2019 में इन्हें जवाब देना होगा।
अरविंद केजरीवाल जी ने एक बात कही थी कि जब भी कोई सरकार ईमानदार होती है और काम करती है तो सरकार तो अमीर होती है, लेकिन वो पार्टी जो है वो गरीब हो जाती है। और इसके द्वारा उन्होंने एक क्राउड फंडिंग का काम शुरू किया था घर घर से। तो वही वैसा ही काम राजस्थान में सचिन पायलट जी भी कर रहे हैं जो कांग्रेस के हैं, और नरेंद्र मोदी जी ने भी कुछ दिन पहले ट्वीट किया था और नरेंद्र मोदी ऐप के जरिए लोगों को भारतीय जनता पार्टी को चंदा देने की बात कही थी। तो क्या बात है कि आजकल सारी पार्टियां क्राउड फंडिंग की तरफ क्यों जा रही हैं, जबकि हम जानते हैं कि बहुत पार्टियों का बहुत बड़े बिजनेस पर्सन से और मार्केटिंग के लोगों से संबंध।
देखिए, एडीआर का सर्वे है, एडीआर के सर्वे में सब पता है कि इस देश के अंदर पिछले कुछ सालों में, खासतौर से जब से भाजपा की सरकार आई है, जितना भी चुनावी चंदा आया है, सब पार्टियों को अगर मिला ले तो सारे पार्टियों के चुनावी चंदे का 80% चंदा खाली मात्र भाजपा को मिला है। भाजपा प्रधानमंत्री मोदी जी, इससे बड़ा तमाशा और खेल जुमला नहीं हो सकता। पांच रुपए मांग रहे हैं, शर्म करिए। सात आठ सौ करोड़ का भव्य भाजपा का मुख्यालय आपने दीनदयाल उपाध्याय मार्ग पर खोल कर शुरू किया है। आपके पास पैसे की कमी है, लेकिन आप लोगों से पैसा लेकर जनता की भलाई नहीं करते, भाजपा के मुख्यालय खोल कर के अपनी वहां पर जहरीली राजनीति करने का काम करते हैं। सबको पता है कि आम आदमी पार्टी ईमानदारी से, इसकी तारीफ खुद एस एम कुरैशी साहब जो पूर्व इलेक्शन कमीशन रहे उन्होंने भी कहा कि एक आम आदमी पार्टी है जो अपने सभी जो हमारे डोनर देते हैं, हमारे चंदा देते हैं, उन सबका जानकारी पूरी पारदर्शिता के साथ आम आदमी पार्टी अपनी वेबसाइट पर डालती है। मैं यही चुनौती भाजपा को नंबर एक पर दूंगी, क्योंकि आज वो एक उदाहरण बनना चाहिए उन्हें। आपने कितने अपने डोनर जो हमारे आपके, उनका आपने खुलासा किया है।
अस्सी प्रतिशत आपको जाता है और पूरा अस्सी प्रतिशत जो भाजपा को चंदा जाता है, उस अस्सी प्रतिशत के नब्बे प्रतिशत जो है उनका डोनर्स की कोई अता पता नहीं है। वो काला धन था, नोटबंदी में सफ़ेद करके आपने अपने खातों में डाल के अपने भव्य भवन बना लिए। भगवान राम आज भी टेंट में पड़े हुए हैं हमारे। तो मुझे लगता है कि बिल्कुल ये ढोंग और तमाशा ज़्यादा लगता है कि आपके एक एक नेता इतने करोड़ोंपति हैं, इतनी ज़मीन और जायदाद हैं कि वो भी चाहें तो आपकी पार्टियां चंदा उन्हीं से ले सकती हैं। पर जन-, जनता की गाड़ी, मेहनत की, ईमानदारी की कमाई आप मांग कर उनके साथ एक बार फिर धोखा कर रहे हैं।
जो क्राउड फंडिंग को लेके लोकसभा में खुद भी संविधान में परिवर्तन कर दिया जाता है। बहरहाल जी अभी जो पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव चल रहे हैं, जिनको एक तरीके से 2019 के लोकसभा चुनाव के पहले एक सेमीफाइनल के तौर पे देखा जा रहा है, उसमें आप छत्तीसगढ़ से लड़ रहे हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल, बहुत अच्छी आपने बात।
मैम, ये जानना चाहूँगा कि कोई स्टार प्रचारक जो आम आदमी पार्टी के मतलब केजरीवाल जी हैं, सिसोदिया साहब हैं, आप लोग प्रचार करने के लिए छत्तीसगढ़ में क्यों नहीं जा रहे हैं, या पहले ही आम आदमी पार्टी ने वहां पे हार मान ली है, ऐसा कुछ?
देखिए, आपको लगता है मैं यहाँ से पैदल चलूंगी तो छत्तीसगढ़ कितनी देर में पहुँच जाऊंगी? नंबर एक, ठीक है। मैं यहाँ से अपनी गाड़ी से भी जाऊंगी तो कितना पेट्रोल, कितना समय मुझे लगेगा। फिर मुझे ट्रेन से जाऊंगी तो शायद थोड़ा कम समय लगेगा, लेकिन हवाई जहाज़ की टिकटें चाहिए। जितने भी नेता यहाँ से जाएंगे उनका टिकट, उनका रहना, उनका खाना, उनका पीना, ये सब कहाँ से होगा? उसके लिए पैसा चाहिए, फंड चाहिए। और हमारे यहाँ पर कोई भी स्टार नहीं है। हम लोगों ने स्थानीय लोग जो बहुत समय से वहाँ पर नक्सलवाद से लड़ रहे हैं, वहाँ की भ्रष्टाचार से लड़ रहे हैं, वहाँ की रमन सिंह सरकार की शिक्षा और स्कूलों के बारे में मैंने हकीकत अपनी Facebook लाइव में बताई है। तो हमारा हीरो, हमारा स्टार प्रचारक वहाँ का आम आदमी, आम किसान है जो त्रस्त है, वो हमारी टोपी लगा के आम आदमी का झंडा उठा के सबसे आगे, और वही चेहरा है। दिल्ली से जाकर वो दूसरे पार्टियों की तरह कोई नेता वहाँ का नेता बड़ा नहीं बन जाता कि आपका इश्तिहार हो, आपका पोस्टर हो और आप बड़े नेता बन रहे हो। हाँ पर हमारी कोशिश है कि हम हाउस हर आम आदमी को एक हीरो, एक स्टार प्रचारक बनाए, एक आगे रखकर लड़ाई लड़े। चुनाव वही लड़ रहे हैं, वोट भी छत्तीसगढ़ के लोगों को देना है, वही जीतेंगे। और जिस दिन हमारा पहला विधायक बन जाएगा, आने वाले समय में आप देखेंगे वही हमारे स्टार प्रचारक होंगे। क्योंकि कांग्रेस 130 साल पुरानी पार्टी है, भाजपा 50 साल है, केंद्र में सरकार है, केंद्रीय मंत्री हैं, पूर्व विधायक हैं, सांसद हैं, ये सालों से रहे हैं, इसलिए इनका एक नाम हो चुका है, इनको आप स्टार प्रचारक कहते हैं। आम आदमी पार्टी मात्र पांच साल पुरानी पार्टी है। पांच साल पुरानी पार्टी के अंदर आप सोचेंगे कि हमारे भी पूर्व मुख्यमंत्री, पूर्व सांसद, पूर्व केंद्रीय मंत्री स्टार तो यही होते हैं। इनके लिए हमारे लिए स्टार आज भी आम आदमी है, मोर्चा संभाले हुए हैं। हम यहाँ से जितने भी लोग, मनीष सिसोदिया जी अभी गए थे, मैं भी तीन चार बार छत्तीसगढ़, राजस्थान होकर आई हूँ। और अभी चुनाव पे आचार संहिता में खर्चों के ऊपर, हर चीज़ के ऊपर बड़ी पाबंदी और बहुत ज़्यादा लग जाती है, तो उस सब के मद्देनज़र हम लोग जो है उसको बड़ा लो प्रोफाइल रखकर चुनाव को लड़ रहे हैं। आपका भी धन्यवाद, thank you so much.
शायद यही चीज़ें हैं जो आम आदमी पार्टी को बाकी की जो मुख्य धारा की राजनीतिक पार्टियां हैं उनसे अलग बनाती हैं। हम आशा करते हैं कि आम आदमी पार्टी ऐसे ही राजनीति करती रहेगी और देश के आम आदमी को ताकत देती रहेगी। कैमरा पर्सन दीपक के साथ सत्यम सिंह, Navbharat Today.